Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वायु प्रदूषण पर निबंध। आज हम इस वायु प्रदूषण के निबंध में पढ़ेंगे वायु प्रदूषण क्या है, वायु प्रदूषण के कारण व वायु प्रदूषण रोकने के उपाय। तो शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। तो सबसे पहले हम करेंगे प्रस्तावना। वायु प्रदूषण आज का प्रमुख पर्यावरणीय मुद्दों में से एक है। वायु प्रदूषण की समस्या दिन प्रतिदिन गंभीर होती जा रही है। पर्यावरण में जहरीली गैसों के मिल जाने के कारण प्राकृतिक वायु की गुणवत्ता में कमी आ जाती है, जिसे वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण का असर हमारे पर्यावरण के साथ साथ हमारे स्वास्थ्य पर भी बहुत बुरा पड़ रहा है। वायु प्रदूषण के कारण, वायु प्रदूषण बढ़ने में कई सारे कारण हैं, जिनमें पेड़ की कटाई, केमिकल कंपनियां, गाड़ियों के इस्तेमाल में होने वाला पेड़ों की कटाई। पेड़ अपनी पृथ्वी के प्राकृतिक वातावरण का बहुत बड़ा हिस्सा है, जो हवा में कार्बन डाइऑक्साइड के प्रभाव को कम करके हवा को शुद्ध रखता है। लेकिन आज के समय में मनुष्य अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पेड़ की कटाई पर बहुत जोर दे रहे हैं, जिसके कारण आज के समय में पेड़ की कटाई का प्रमाण ज़्यादा बढ़ने की वजह से हवा में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, जिसके कारण वायु दूषित हो गई है और नई नई बीमारियों का जन्म होता जा रहा है। केमिकल कंपनियाँ, केमिकल कंपनियों द्वारा हो रहे केमिकल के काम से शुद्ध वातावरण में केमिकल की गैस फैल जाती है, जिसका परिणाम मानव जाति ही नहीं पूर्ण बल्कि पूरी सृष्टि को भुगतना पड़ता है। गाड़ी गाड़ियों का धुआं, गाड़ियों में ईंधन का इस्तेमाल गाड़ियों को चलाने के लिए होता है। इसी ईंधन की वजह से गाड़ियां शुरू होते ही जो धुआं गाड़ी से निकलता है वह केमिकल से भरी गैस होती है, जो हवा में फैलते ही शुद्ध हवा को पूरी तरह से दूषित कर देती है। दूषित हवा का दुष्परिणाम, दूषित हवा की वजह से पूरे वातावरण में नई बीमारियां जन्म लेती हैं, जैसे सांस लेने में तकलीफ होना। इसी वायु प्रदूषण की वजह से हम मनुष्य पर ही नहीं बल्कि सभी प्रकार के पक्षी और प्राणियों को भी दुष्प्रभाव पड़ा है। कई बार तो इस वायु प्रदूषण से मनुष्य, पक्षी और प्राणियों की मृत्यु भी हो जाती है। वायु प्रदूषण को रोकने के उपाय। वायु प्रदूषण को रोकने के लिए सबसे पहले हमें पेड़ों की कटाई को रोकना होगा। अगर हम लोग इस पेड़ की कटाई को रोकने में सफल हुए तो वातावरण में बढ़ता कार्बन डाइऑक्साइड का परिणाम कम हो जाएगा, जिससे वातावरण फिर से पहले की तरह स्वच्छ हो जाएगा। हमें अपने घरों और घरों के आसपास भी पेड़ों को लगाना चाहिए। केमिकल कंपनी में पाबंदी लगाकर, क्योंकि इसी केमिकल की वजह से सिर्फ वायु प्रदूषण ही नहीं बल्कि जल प्रदूषण भी होता है।
ईंधन युक्त गाड़ियों से निकलने वाली दूषित गैस पूरे वातावरण को प्रदूषित कर देती है। इसीलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक गाड़ियों का इस्तेमाल करना चाहिए। सभी देशों की सरकार को इस विषय को लेकर सख्ती से कदम उठाने चाहिए और इलेक्ट्रिक वाहनों की ओर ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए। निष्कर्ष, देश में वायु प्रदूषण जैसी गंभीर समस्या से निपटने के लिए सरकार को ही नहीं बल्कि हमें भी एक जागरूक नागरिक के रूप में अपने कर्तव्य निभाने चाहिए। भारत को स्वच्छ बनाना है, प्रदूषण को जड़ से मिटाना है। भारत को स्वच्छ बनाना है, प्रदूषण को जड़ से मिटाना है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching my video.